दिल्ली सरकार ने सोगवाव को आदेश रावी करते हुए एक जनवरी तक पटाके के उत्पादन, भंडारण और बिक्री पर रोक लगा दी है दिल्ली सरकार के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय द्वावा ये पत्र जावी किया गया है सोशल मीडिया के माध्यम से भी गोपाल राय ने पत्र को पोस्ट करते हुए लिखा है कि सर्दियों में बढ़ते प्रदूशन को देखते हुए आज से एक जनवरी तक पटाकों के उत्पादन, भंडारण, भिक्री और उप्योग पर प्रतिबंद लागू किया है प्रतिबंद को लेकर दिल्ली सरकार ने निर्देश रावी कर दिया है और सभी दिल्ली वालों से सहयोग का नुरोद किया है बतादे कि इसको लेकर दिल्ली पुलिस को निर्देश दिया गया है दिल्ली सरकार ने इस पत्र की कौपी सभी विभाग और दिल्ली के उपराजपार दफ्तर को भी बेजी है गौर तलब है कि लगतार अब वायू प्रदूशर बढ़ता जा रहा है और AQI खतरनाक स्थिती वे पहुशने लगा है दिल्ली ही नहीं वलकि नॉड़ा और गाजबाद समेट आसपास के इलाकों में AQI खतरनाक लानिश्वान के पार पहुश गया है उस समय जब मौसम प्रतिकूल होता है तो हमारे पास एक ही हथियार है कि जो जो सोर्स हैं चाहे डश्ट पलूशन के लिए हो चाहे वीकल पलूशन हो चाहे वायो मास बर्निंग हो इसको कैसे कम किया जाए उसी अवियान को सरकार लेकर के आगे बढ़ रही है कि जैसे अभी तक जो सक्ति थी कंस्ट्रक्शन पर इतनी ज़्यादा नहीं थी लेकिन अब हमें जरूशन को तो नहीं हम बदल सकते लेकिन सोर्स को लिमिट करना ये हमारी ड़निटी है जिसके तहस सरकार एक ही सुत्री अपिन इंटरेक्शन प्लान के दाथ काम करते है निश्चित रूप से उसका एक ही हथियार है कि हम सोर्स को रिड्यूस करें है क्योंकि मौसम प्रत्कूल है और अगर सब कुछ जैसे पहले हो रहा था वैसे होगा तो फिर पलूशन का अस्तर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो इसलिए जो इंसान के हाथ में है वो है कि जो हम पलूशन पैदा कर रहे है उसको नियंत्रित करें इसके लिए एक एक कदम आगे सरकार बढ़ रही है और जैसे जैसे जरूवत पड़ेगी इमर्जनसी सिच्वेशन में सरकार इमर्जनसी मेजर की तरफ भी बढ़ेगी तो सरकार हर तरफ से खोशिस हमारी यही है कि हम इसको कैसे रिडूस करें अब आज से एक जनवरी तक दिल्ली के अंदर पटाकों के उत्पादन भंडारन और जो वितरन है उसका उप्योग है उसके प्रतिबंद लगाया गया है हमारे सभी लोगों से अपील है कि हम सब लोगों को जो जो पलूसन के सोर्स हैं बूद बूद से सागर बढ़ता है तो जो जो पलूसन के सोर्स हैं हम सब मिल करके उसको नियंतरित करेंगे उतना ही दिल्ली के लोगों की जिन्दगी बेतर होगा